तो चलो मूल बात बता देता हूं कि ये 11 साल क्यों लग गए और आज ये ट्रेंड क्यों कर रहे हैं एक्स के ऊपर में। जिस तरह से पॉलिटिक्स आगे बढ़ चुका है, जिस तरह से लोग अपने बिजनेसेस को आगे बढ़ा चुके हैं, बिल्कुल वैसे ही एक्स के ऊपर में कुछ भी आप ट्रेंड करवा सकते हो, बस आपके जेब में पैसे होने चाहिए, ट्वीट करने के लिए लोग होने चाहिए जो जाके वहां पे टूटी आए और उसके बाद से आपकी बातों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फैलाए, फिर ट्रेंडिंग लिस्ट में आ जाएगा, 4 से 10 हजार अचानक से रिपोस्ट देखने को मिलेंगे और फिर शुरू हो जाएगा मामला। क्योंकि अगर आपके पास में इतना कुछ था तो आपने पहले क्यों नहीं किया? ठीक है, इन सारी चीजों को जाने देते हैं। और अभी जो रिसेंटली मतलब हाल फिलहाल में जो एक कांड हुआ है उस कांड के ऊपर में थोड़ी रोशनी डालते हैं। ये हमारी वो भोली भाली जनता है जो कि श्रावण के महीने में बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हो जाते हैं अपने नॉनवेज को लेकर के कि ना ये नॉनवेज खाएंगे और ना ही किसी को खाने देंगे। मतलब इनके हिसाब से इनके बाजार और इनके आस पड़ोस में उस वक्त जो है श्रावण में कोई कुछ तो बेचने ही नहीं आता ना, नहीं मतलब जो मौसी आती है अपना झींगा लेकर के, उसके बाद से फिश लेकर के, वो थोड़ी ना, वो तो वेज है। यहाँ तक कि केएफसी में जो बर्गर बिक रहा होता है वो तक जो है चिकन थोड़ी ना होता है, वो तो साग सब्जी होता है, जिसके वजह से भाई इनको कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन जब कोई खास कम्युनिटी का बंदा कहीं से अपना खाने वाला आइटम लेकर के जा रहा हो तो सीधा बोलेंगे ये हमारे धर्म को ठेस पहुंचा रहे हैं, हमारा श्रावण चल रहा है, तेरी भेड़ की, ऐसे करके उस बंदे से बात कर रहे होते भाई। और कम से कम सोचो वो किस बंदे से बात कर रहे हैं जो ऑलरेडी एक बुजुर्ग है, जो दादाजी नाना जी की उम्र के हैं, उनको बता रहे होते तेरी माँ को, तेरी बहन को। मतलब ये क्या तरीका है यार। इसी को कहते हैं कि पहले ना इंसान बन जाओ, फिर तुम ना पूरे समाज के लिए लड़ना शुरू करो। और तो और मुझे दुख इस बात का हो रहा था कि भाई पूरा के पूरा डब्बा जो है ये पूरा सीन देख रहा होता है सिर्फ इस वजह से क्योंकि कुछ 8-10 बंदे जो है गुंडे टाइप के दिख रहे थे और वो लोग जिस तरह से एक्शन ले रहे थे लोग डर के मारे आगे नहीं बढ़ रहे थे। पता नहीं कैसे लोग ये सारी चीज को हंस हंस करके देख रहे थे। आप अगर उस ट्रेन के फुटेज को अच्छे से अगर देखोगे तो बाजू वाले जो लोग हैं वो लोग वहां से हंस करके देख रहे हैं। ये क्यों भूल जाते हैं कि कल के दिन में अगर पासा पलटता है, कल को वही मुस्लिम लोग ये चीज अगर हिंदू लोगों के साथ में करते बैठेंगे, हंस पाओगे क्या? उस वक्त में आवाज उठाओगे ना? तो इस बार भी गलत और सही तो दिख रहा होता है, लेकिन नहीं देखा जा रहा था, बस लोगों को हंसा जा रहा था। और ये भाई साहब जो है सवाल करने लग जाते कि बता कितने लोग खाने वाले हैं। अरे भाई अगर आप इतने बड़े पुलिस ऑफिसर बनने वाले हो, इतने बड़े इन्वेस्टिगेटर हो, इतना बड़ा तुमने बम का एक आइटम पकड़ा है, तो कम से कम यार तुम जाओ उस मेन जगह पे। हाँ, इनके हिसाब से वो जो खाने का आइटम था वो आइटम बहुत बड़ा बॉम्ब वॉम्ब कुछ तो था जिसके वजह से इन्होंने पकड़ करके बहुत बड़ा तीर मारा था। अरे कोई पोर्क खाता है, कोई केकड़ा खाता है, कोई तो नॉनवेज ही नहीं खाता है। जैन लोग तो भाई सीधा अपना प्याज और लहसुन को त्याग देते हैं, वो देख करके मुंह बना लेते। तो क्या वो पकड़ पकड़ के मार रहे होते हैं कि तुम कैसे करके नॉनवेज खा रहे हो, अंडा कैसे खरीद के लेके जा सकते हो घर पे। अच्छा समझ में आया, यहाँ पे बात गौ रक्षा की हो रही है, गौ रक्षा की। भूल गए कि इनके पापा जो है अपने रिसेंट इलेक्शन में सबसे बड़े एक्सपोर्टर के पास से ही चंदा इकट्ठा किया था करोड़ों का। और ये वही भाई साहब है जिन्होंने पूरे के पूरे हिंदुस्तान में फैला के रखा है कि गौ रक्षा के ऊपर में हमें ध्यान देना चाहिए, आप लोगों को गौ रक्षा करनी चाहिए। और ये गुंडेबाज लोग शुरू हो गए। एक चीज और सुन करके मैं हिल गया हूं कि ये लोग जा रहे थे पुलिस का एग्जाम देने के लिए और ये कानून संभालने वाले हैं, ये कानून संभालने वाले हैं। शायद इनको अभी तक ये पता ही नहीं चला है कि जब आप कसम खाते हो तो उस वक्त में ही आपको ये कसम खाना होता है कि आप बिना पक्षपात किए, बिना जात पात देखे हर किसी की बात को सुनेंगे और अपना फैसला कानून के अनुसार लेंगे। ये नहीं कि जिससे आपको हेट है या जिसको आप टारगेट कर लिए बस उसी के खिलाफ में सारा कुछ बनाते रहो। मैं लिख करके देता हूं, ये बंदा अगर आगे चल करके ना ऑफिसर बन गया तो ये अपना इस दिन का भड़ास जो आज इस पे ये एफआईआर दर्ज हुआ है, इस चीज का भड़ास जाकर के वो उन सारे मुस्लिम लोगों से लेगा जो जो इनके हत्थे चढ़ेंगे। वो भले से प्रूफ बने या ना बने, बस अगर एलिगेशन ही लग जाए ये बंदा पूरा का पूरा छाप देंगे और क्या पता ताड़ा भी लगा देंगे। मेरा सिर्फ इतना कहना है कि क्या इनकी आंखें बंद हो गई थी? अगर पकड़ने का इतना शौक है जाकर के मुमरा में जाओ, एक एक दुकान आप पकड़ो, पकड़ करके पूछो साले बता तेरे को लाइसेंस किसने दिया? अरे लाइसेंस किसने दिया वो तो जब जड़ पे पहुंचेंगे तो पता चलेगा पापा के ही किसी कार्यकर्ता ने दिया है, तो वहां पे बैठे हुए हैं। ठीक है यार, तुमको अगर इतना हीरो बनना है, भिवंडी है, गोवंडी है, भिंडी बाजार है, मुमरा है, ये जितने सारे जगह दिख रहे हैं ना भाई, यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में मिलेंगे तुमको। वहां पे पकड़ो साले, एक एक को पकड़ करके दो, पिछवाड़ा लाल कर दो, पिछवाड़े का पूरा मांस निकाल दो कि साले तुम लोग खा कैसे रहे हो। इनको मिलेंगे कोई अकेले खोपचे में, उनको मस्त रपा रप दे करके बोलेंगे साला अपना Maharashtra में ऐसा करेगा क्या? थू है ऐसे महाराष्ट्रियन होने पे। एंड I am sure कि कोई भी रियल महाराष्ट्रियन इस चीज पे गर्व तो नहीं फील कर रहा होगा कि एक बंदे ने 70 साल के बुजुर्ग को चलती ट्रेन में मार रहे थे। तब आप सोच करके देखो उस बंदे पे क्या गुजर रही होगी, सिर्फ इसलिए कि वो अपने पसंद की खाने की चीज ले जा रहा होता है। ऐसा तो नहीं था कि वो उन लोगों को ऑफर कर रहा था कि खा खा, अरे नहीं खाएगा कैसे चलेगा, अरे खा के तो देख टेस्ट कैसा है। जबकि वही चीज जो है आप किसी मुस्लिम को पकड़ करके सरेआम रास्ते पे पोर्क खिला रहे होते हो। और ये गर्व की बात है, आपको JSR बोलना पड़ेगा, जय श्री राम। कैसे ये चीज करने के बाद तुम गर्व कैसे कर सकते हो? राम का मतलब समझ में आता है, राम बताने की जरूरत नहीं है मुझे। पुरुषोत्तम राम क्यों कहा जाता है उनको, मर्यादा पुरुषोत्तम राम क्यों कहा जाता है? क्या उनको क्रोध नहीं आ रहा था? आप जय श्री राम के ऊपर में खेल रहे हो और उसका मेन मतलब ही नहीं समझे। मुझे नहीं पता कि कौन सा धर्म क्या सिखाता, बस इतना समझ में आता है कि कोई भी धर्म गलत तो नहीं सिखाता है, लेकिन करना है और कर करके इस चीज पे गर्व भी करना है कि देख भाई मैंने क्या कांड किया, देख मैंने क्या पकड़ा है। एक चीज और देखने को मिला कि जब इस भाई साहब का बहुत सारी चीज वायरल हो रही थी तो लोगों ने जो है इसका इंस्टाग्राम अकाउंट भी दिखा दिया कि ये इसका इंस्टाग्राम अकाउंट है। और जब मैं वहां पे जाकर के चेक कर रहा हूँ तो देखता क्या हूँ, भाई साहब प्राइवेट करके बैठे लौंडिये जैसे। मतलब एक लड़की ही होती है इंस्टाग्राम पे जो कि आलतू फालतू लड़कों से बचने के लिए गंदी गंदी बातें कोई अचानक से कुछ ना बोल दे, कुछ उल्टा सीधा कमेंट ना कर दे, अपने फैमिली मेंबर अपने फ्रेंड सर्कल तक रहने के लिए वो प्राइवेट रखती है। लड़का मैंने आज तक नहीं देखा यार कोई लड़का अपने अकाउंट को प्राइवेट कर रखा हो। अगर आपको अपने काम पे इतना भरोसा था कि आपने जो किया एकदम राइट किया, आपने किसी भी तरह से गलत नहीं किया, ना ही संविधान के हिसाब से, ना ही अभी अभी बनाए हुए कानून के हिसाब से और ना ही धर्म के हिसाब से, तो जो सही करता है वो किसी तरह से नहीं डरता है, वो अपना अकाउंट खुला रखता है और लोगों से भिड़ने के लिए तैयार रहता है। आप तो भाई मुंह छुपा लिए। अब मैं सोच रहा हूं कि ये बंदा शपथ लेगा, ये बंदा खाकी पहन करके शपथ लेगा, मंत्री संतरी से लेकर के। अब तो ये सिस्टम पहले से गया हुआ था, अब थोड़ा और हो जाएगा। तो बड़े मजेदार चीजें हो रही है। बस मेरा इतना कहना है कि जो भी चीज हो रही है बांग्लादेश में हुआ है ना भाई, मैं तो करो उन लोगों को भी नंगा करके मारो, मेन मेन जो औजार है ना वो काट डालो। लेकिन ना भाई वो चीज आप कहीं और पे निकाल रहे हो। हिंदुओं से प्यार है अगर तो भाई वहां पे जा करके कुछ किए होते, आंदोलन में घुस करके साथ दिए होते, संख्या लेकर के गए होते उधर पे। नहीं, यहाँ पे निहत्ते लोगों को ग्रुप बना करके बीच बाजार में मार करके शेर बनते हैं और कहते हैं we are Hindu. मुझे ऐसे हिंदू होने पे कोई गर्व नहीं है, नहीं ऐसे मुसलमान होने पे, जो कि भीड़ बना करके किसी को झुंड में कुछ भी कर ले और फिर बोले अल्लाह अकबर, फिर कोई हिंदू कुछ भी करे और एंड में कह दे जय श्री राम। राम का नाम ऐसे दिल से नहीं निकलना। मुझे नहीं पता यार, बहुत अंदर आक्रोश भरा हुआ था और सिर्फ इतना, सिर्फ इस बात पे, कोई धर्म की वजह से नहीं, सिर्फ इस बात पे कि आप एक नौजवान जो आपसे लड़ नहीं सकता उस पे, दूसरा आप एक बुजुर्ग इंसान के ऊपर में कर रहे हो, आपको प्रॉब्लम है, उठाओ और सीधा पुलिस स्टेशन में डालो। आप लॉ जानते हो, आप एक ऐसे कंट्री में रहते हो जहां पे सिस्टम पे लोग आज भी भरोसा करते हैं, ऐसी सारी हरकतें होने के बावजूद भी। Thanks to all them जिन लोगों ने इन सारी चीजों को उठाया और कुछ ही घंटे के अंदर में वो बंदा अरेस्ट हुआ। अगर अभी भी आपकी आंखों में शर्म नहीं है तो भगवान कभी भी इंसान को दर्द पहुंचाने के लिए, दुख पहुंचाने के लिए नहीं आया। लोगों को सही रास्ते पे चलना सिखाना चाहता है, लोगों को सहायता करना चाहता है, ये नहीं करना चाहता कि उसके वजह से, उसके धर्म के वजह से, उसकी बनाई चीज़ों के वजह से किसी भी सृष्टि की किसी भी प्राणी को किसी भी तरह से दुख, दर्द, पीड़ा पहुंचे। That's it. बहुत ज़्यादा ज्ञान हो गया। आपका क्या टेक है कमेंट करके बताना। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, ज़बरदस्त रहो। And by the way, cheers.